आप लोग law and order की बात कर रहे हैं मगर महाँ पर कोई भी border पर आप लोग रुखा नहीं रहे हैं इसलिए हम गवरक्षकों को आगे आकर गवरक्षक करना पड़ रहा है तो मैं ये पूछना चाहरा हूँ ये गाड़ी चड़ाने का order किस ने दिया असदू दिन ओएसी दो दिन पहले एक letter देके बोला कि गायों का गाड़ियां रोका जा रहा है हम गवरक्षक है गाड़ियां रोकेंगे असदू दिन ओएसी आज ये दुरगटना होई आज हमारा गवखत अंदर जान चे लड़ रहा है अगर एक भी गवखत भक्त की जान ज अच्छा के तेखो तेरी तारी निकलने लगा देंगे गोवखतों को क्या मामूली समझ रहा है हम का अब आप देखेंगे या बखरी दाने वाली है अचानक हजराबाद की जो रोड़े हैं महां पर गवरक्षक पैदा हो जाते अरे जो करो साल के ग्यारा महिने तुम्हार को याद नहीं आई अम्मा की महबबत याद नहीं आई तुमको अब क्योंके बखरी दारी फौरण हो जागए कल मीर पेट पूली दोस्तों मैं फरहद मुखसी अभी कुछ दिर पहले में एक लाइव आया था जिसके बंद करने के बाद दो चार मिनिट के बाद मुझे किसी न लाइव नजर नहीं आ रहा है उसके अंदर कुछ बात आपने बताई थी जो की बहुत अच्छी थी लेकिन वह नहीं आ रहा है तो इस वजह से मैं दुबारा से लाइब आ रहा हूं वहराल एनिवेज मैं कहना यह चा रहा था कि एक बीजेपी का दो टेके का लीडर अभी अभी जिसका मैं बयान देखता हूं जिसके अंदर वह कहता है कि बाई हम गावरक्षा करने के लिए जो है ना कुछ ट्रक को रोकने की कोशिश करें तो एक ट्रक के सामने शायद उनका गावरक्षा आ गया जिसकी वज़े से व अगर उसको कुछ होता है तो वह भरहल एक कमीनल वाते करता है और यह लोग साल भर कुछ काम करते नहीं है लेकिन एन एद के मौके पर खासकर के बकरा एद के मौके पर आ जाते हैं गरीबों के पेट पर लात मारने के लिए और उसके साथ-साथ वह बहुत बड़ी बात कर अगर डायरेक असद दीनेवेसी को कुछ कहता तो शायद मैं उसके पर रियक्शन ना देता लेकिन उसने कहा कि असद दीनेवेसी की धाड़ी काटेगा वह लटा लटका के तो अगर तेर में है दम तो वाकए में असद दीनेवेसी को हाथ भी लगा के बता ले भाई असद ये बकरा यद होती है तो बहुत ही खुबसुत तरीखे से जयसे के ये दुनिया की एकौनॉमी के अंदर इतना बड़ा सपोर्ट है ये ये एई के गाउं के अंदर वो गरीब लोग करते हैं जो साल घर जानवरों को पालते हैं और उनको जो है ना, उनको छ्वेरा किलाते हैं, भारहल उनको बड़ा करते हैं, इसी इनतजार में कि जब बकराइद आएगी तो हम यह जानवर बेचेंगे मार्केट में, फिर वो बेचने के बाद, यानि जानवर बेचने पर भी गरीirm Singh का फायदा। और जानवर बिकने बा तो अब तू गाउरक्षा के नाम पे ट्रकों को रोक के एक तो बिचारे घरीब ड्रैवर को मारने की बात कर रहा है यानि ड्रैवरों को मारते तोड़ते हो तुम लोग उस वज़े से शायद वो अपनी जान बचाने की चक्कर में तेरा जो भराल साती था उसको उट्स ने टक्कर मार दिया और वो दवाखने पहुँच गया तो आते क्यों हो कुटे बिल्यों की तरह ट्रकों के सामने तुम ये काम करते क्यों हो भाई तू क्या स्टेट गवर्मेंट का एंपलॉई है सेंट्रल गवर्मेंट का एंपलॉई है तू है कौन भाई पुलीस है खानून है कोट है कोट के जरीए से अपरोच हो पुलीस को क कि आ हालों है किसको पर्मिशन दिया ह canyon किसको नहीं धिया हूआ है कि सको रrokना है किसको नहीं रोकना है अगर कोई एलीगल कर तारीखे से लेता है जा उपलीस में निलीड़ करो ऑसके खिलाब मुटे से मुटाय उस पर मोखे पे एक तो वो अपने बकरे बेचते हैं अपने बैल बेचते हैं अपना जानवर बेचते हैं उससे उनको पैसा मिलता है जिससे कि उनके साल भर का खर्चा निकलता है और दूसरा जब कोई अमीर आदमी या तो फिर जो कोई भी मुसलमान ये बकरे खरीते हैं या बैल ख तो ये गरीबों के लिए एक बहुत ही एहम एद का मौका होता है और तुम जैसे जंगली लोग जो जानते नहीं हो कि भाई ये एद क्यों है क्या है उल्टे सीधे हरकते करने साल भर तो कोई काम करते नहीं हो लेकिन एन बकराईद के मौके पहुंच जाते हो अपना कम्मिनल चाहरा दिखाने के लिए माहूल को गंदा और खराब करने के लिए और पॉलीस को चाहिएगा कि इन जैसे बदमाशों के पर सख्ट से सख्ट अक्शन लिया जाए कि किस बुनियात पे किस यानि किस रीजन से ये लोग पहुंच जाते हैं वहाँ पे ट्रक्स को रोकने के ल और मैं नहीं समस्था कि तुम कोई हिंदू या सनातनी धर्म के हो अगर तुम हिंदू या सनातनी धर्म के होते हैं तो तुमको पता होता कि भई दूसरे रिलिजन की से रिस्पेक कैसे करना चाहिए हम अपने हिंदू भायों के सेंटिमेंट को हर्ट नहीं होना चाहिए करक और इस तरह के बदमाशी हरकते करना छोड़ो भाई चारे से रहना सीको